Xyloris S saline nasal spray जो है तो ये एक सेलिन सॉल्यूशन है जो कि आप लोगों की नाक की हेल्थ को अच्छा बनाए रखने में मदद करता है। सेलिन सॉल्यूशन जो है तो ये मिक्सचर होता है सोडियम क्लोराइड जो कि साल्ट होता है इसके बीच में और साथ में ही वाटर प्रेजेंट होता है। सेलिन सॉल्यूशन या फिर जिसको कि सोडियम क्लोराइड सॉल्यूशन भी बोल सकते हैं, जो कि प्यूरिफाइड साल्ट सॉल्यूशन होता है, जो कि आप लोगों के नाक को अंदर से जो है गीला बनाए रखने में एक तरह से मदद करता है। तो ये सेलिन नेजल स्प्रे जो है तो ये जो है नेजल डीकंजेस्टेंट का जो है काम करता है, जो कि आप लोगों के जो नाक की नली होती है एक तरह से उसको जो है साफ कर देता है। जब आप लोगों का नाक जो है किसी भी सर्दी की वजह से ब्लॉक हो जाता है उस दौरान, या फिर किसी एलर्जी के कंडीशन की वजह से जो है ब्लॉक हो जाता है, तो उन कंडीशंस के बीच में जो आप लोगों के नाक को खोलने में एक तरह से मदद करता है। और साथ में ही जो आप लोगों के नाक को जो है मॉइस्चराइज करने में भी जो है मदद करता है। और साथ में ही जो इरिटेटेड अगर नोज है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा इरिटेशन चिड़न जैसे जो है हो रही है, तो उससे भी जो है एक तरह से जो है राहत प्रोवाइड करता है। और जो नेजल सिक्रीशन जो होती है तो उसको भी जो है रिमूव करने में मदद करता है। तो सिंपली जो है जो सेलिन नेजल स्प्रे जो है तो ये जो है आप लोगों के नाक के बीच में अगर कोई भी वायरस है, बैक्टीरिया है, या फिर कोई पॉल्यूटेंट है, तो उसको जो है किल करने में एक तरह से मदद करता है। ये जो स्प्रे जो है तो ये आप लोगों के नाक के बीच में अगर कोई भी डिसकम्फर्टनेस है तो उसको जो है ख़त्म कर देता है और आप लोगों को बहुत फास्ट रिलीफ जो है प्रोवाइड करने में मदद करता है हर एक कंडीशंस के बीच में। जो सेलिन प्रेजेंट होता है इस स्प्रे के बीच में, तो वो जो है आप लोगों के नाक के बीच में जो ड्राई एरिया होगा तो उसको मॉइस्चराइज करने में मदद करेगा। और साथ में ही अगर आप लोगों के नाक के बीच में कहीं पे इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, जलन है, वो किसी भी टॉक्सिन की वजह से जो हो सकता है या फिर एलर्जी काजिंग फैक्टर की वजह से जो हो सकता है, तो उस चीज़ को भी जो है ये बाहर निकाल देता है। तो इसके बीच में सोडियम क्लोराइड जो है वो एक्टिव इंग्रेडिएंट के तौर पे प्रेजेंट होता है, जो कि आप लोगों के नाक की कैविटी जो है तो उसको साफ करने में जो है मदद करता है। और जो भी पॉल्यूटेंट वगैरह जो है आप लोगों के नाक के बीच में प्रेजेंट होंगे, जैसे कि डस्ट आ गया या फिर कोई और पार्टिकल है जो कि हवा के रास्ते जो है एक तरह से आप लोगों के नाक के बीच में जो फंस जाता है, तो उसको भी बाहर निकालने में मदद करता है। सोडियम क्लोराइड जो है तो वो एक तरह से लूज कर देता है जो भी जमा हुआ अगर मटेरियल है आप लोगों के नाक के अंदर किसी भी वजह से जो है वो हो सकता है, सर्दी की वजह से या फिर एलर्जिक रिएक्शन की वजह से जो है हो सकता है, तो उस चीज़ को जो है वो लूज कर देता है और ईजिली जो है उसको आप लोगों के नाक के रास्ते से जो है बाहर निकाल देता है। और साथ में जो आप लोगों के नाक को जो है मॉइस्चराइज भी कर देता है। आप लोगों के नाक के बीच में जो है ड्राइनेस या फिर किसी वजह से जो है इरिटेशन जो है आप लोगों को हो रही है, जो कि लो ह्यूमिडिटी की वजह से जो है हो सकती है आप लोगों के नाक के बीच में, तो उन कंडीशंस के बीच में भी जो नेज़ल स्प्रे जो है तो ये आप लोगों के नाक को जो है अंदर से जो है मॉइस्चराइज करने में भी मदद करता है। तो आप लोगों को जो है इस नेज़ल स्प्रे को जो है किस तरह से यूज़ करना है, तो फर्स्ट आप लोगों को क्या करना है कि आप लोगों को अपने नाक के बीच में से जो है झटके से जो है हवा को बाहर की साइड जो है निकालना है, ताकि जो भी आ, कुछ मटेरियल वगैरह होगा तो वो बाहर की साइड जो है निकल जाए खुद ब खुद, और बचा हुआ जो मटेरियल होगा तो उसको आप लोग जो है इस सेलिन नेजल स्प्रे की मदद से जो है साफ करेंगे। जो नोजल होगी इस बॉटल की तो उसको जो है आप लोगों को अपने नॉस्ट्रल्स के बीच में, नाक के बीच में एक तरह से जो है डाल देना है और पीछे से जो है आप लोगों को इसकी बॉटल को थोड़ा सा जो है दबाना है और सांस जो है अंदर की साइड जो है लेनी है, जिससे कि जो भी स्प्रे वगैरह होगा तो वो अंदर की साइड जो है वो चला जाएगा। और आप लोगों को वैसे ही जो है दूसरी नाक के बीच में भी जो है इसको कर देना है और आप लोग जो है इसको दो से लेकर तीन टाइम जो है एक दिन में कर सकते हैं। अगर हम लोग जो है डोसेज की बात करें तो इस सेलिन नेजल स्प्रे को जो है बच्चे जो है यूज़ कर सकते हैं, अडल्ट भी जो है यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर किसी बच्चे की उम्र जो है दो हफ्ते से कम है तो उन कंडीशंस के बीच में आप लोगों को जो है डॉक्टर को पूछ के ही जो है इस नेज़ल स्प्रे को जो है उन बच्चों के बीच में यूज़ करवाना है, अगर डॉक्टर बोले तब। अगर कोई बच्चा है जिसकी की उम्र जो है दो साल से कम है तो उस बच्चे के बीच में आप लोग जो है एक से लेकर दो स्प्रे जो है डाल सकते हैं इस नेज़ल स्प्रे के उसके नॉस्ट्रल्स के बीच में। अगर कोई अडल्ट है या फिर ऐसा चिल्ड्रन जिसकी की उम्र जो है दो साल से ऊपर है तो उसको जो है आप लोग दो से लेकर चार स्प्रे जो है उसके नॉस्ट्रल्स के बीच में डाल सकते हैं। हर एक नॉस्ट्रल्स के बीच में दो से लेकर चार स्प्रे जो है आप लोगों को जो है इसके डालने हैं, या फिर जैसे आप लोगों के डॉक्टर बोलते हैं वैसे भी आप लोग जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद जो आप लोगों को जो है इसकी बॉटल जो होगी तो उसकी टिप को अच्छे से जो है साफ कर देना है कपड़े की मदद से। अगर हम लोग जो है कॉम्पोजिशन की बात करें तो इस सेलिन नेजल स्प्रे के बीच में सोडियम क्लोराइड जो है 0.65% जो है प्यूरिफाइड वाटर के बीच में प्रेजेंट होता है और साथ में ही बेंजलकोनियम क्लोराइड 0.01% प्रिजर्वेटिव के तौर पे जो है प्रेजेंट होता है। ये जो है आप लोगों को जो है सूथिंग इफेक्ट जो है प्रोवाइड करेगा आप लोगों के नेजल पैसेज को। Xyloris S saline nasal spray जो है तो ये एक सेफ और इफेक्टिव सॉल्यूशन है। अगर किसी भी पर्सन का जो है नाक जो है बंद है उस दौरान, या फिर किसी बच्चे का जो है नाक बंद है तो उस दौरान आप लोग जो है इसको यूज कर सकते हैं। तो जी स्प्रे जो है तो ये एक आइसोटोनिक सेलिन सॉल्यूशन है जो कि आप लोगों के नाक को एक तरह से नेचुरल तरीके से जो है खोलने में जो है मदद करता है और जो ड्राइनेस होती है आप लोगों के नाक के अंदर तो उसको भी जो है जो पूरी तरह से ख़त्म कर देता है। तो आइसोटोनिक सेलिन सॉल्यूशन जो होता है तो इसका मतलब ये है कि इसके बीच में सिमिलर साल्ट की कंसंट्रेशन होती है, जितनी कंसंट्रेशन जो है साल्ट की आप लोगों के नेचुरल बॉडी फ्लूइड्स के बीच में प्रेजेंट होता है वैसे के वैसे। तो इसलिए जो है इसको आइसोटोनिक सेलिन सॉल्यूशन भी बोलते हैं, जो कि आप लोगों के नेजल हाइजीन को जो है एक तरह से इम्प्रूव करने में जो है मदद करता है और जो आप लोगों के नाक को जो है मॉइस्चराइजिंग इफेक्ट जो है प्रोवाइड करता है।
और आप लोगों को जो है इसको कभी भी अपनी आइज़ के बीच में जो है नहीं डालना है और ना ही आप लोगों को अपनी नेज़ल स्प्रे को किसी दूसरे पर्सन के साथ जो है शेयर करना है, क्योंकि उससे जो है इन्फेक्शन जो है एक पर्सन से दूसरे पर्सन के बीच में जा सकती है। जहाँ फिर कोई डिजीज़ होगी तो वो डिजीज़ भी जो है एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक पहुंच सकती है। तो जी नेज़ल स्प्रे जो है तो ये पूरी तरह से जो बंद हुआ नाक होता है किसी भी सर्दी खांसी की वजह से, तो उसको जो है ये खोल देता है। तो जी स्प्रे जो है तो एक तरह से जो भी आप लोगों के नाक के अंदर जो सीलिया जो होते हैं, मेन जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं आप लोगों के नाक के अंदर, जिसके बीच में डस्ट जो फिर एयर पॉल्यूटेंट्स जो है फंस जाते हैं, तो उसको जो है पूरी तरह से जो है ये खोल देते हैं और आप लोगों की नाक की हेल्थ को जो है एक तरह से बेटर कर देते हैं। अगर हम लोग जो है साइड इफेक्ट्स की बात करें तो इससे जो है आप लोगों के नाक के बीच में जलन जैसे जो है महसूस हो सकती है जब आप लोग जो है इसको यूज करेंगे, या फिर आप लोगों के आइज के बीच में जो है दर्द हो सकता है, या फिर धुंधलापन जो है आप लोगों को महसूस हो सकता है, ड्रॉसीनेस जो है हो सकती है, या फिर आप लोगों को चक्कर आ सकता है, सर दर्द हो सकता है, या फिर आप लोगों के हार्ट बीट के बीच में फ्लक्चुएशन जो है वो देखी जा सकती है। तो अगर किसी भी पर्सन को जो साइड इफेक्ट्स लंबे समय तक के लिए रहते हैं तो आप लोगों को डॉक्टर को कंसल्ट करना है। अगर हम लोग जो प्राइस की बात करें तो 20 ml की बॉटल जो है जो आप लोगों को 48 रुपये की जो है मिल जाएगी। जब।